अच्छा क्या होता है ना, हम घर को कितना भी साफ़ कर लें, लेकिन अगर कपड़े हैं तो फैले रहते हैं ना, तो घर कितना भी साफ़ रखो लेकिन ऐसा लगता है कि पूरा घर जो है भरा पड़ा है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये विंटर के मौसम में बहुत सारे ऐसे कपड़े निकल जाते हैं जिसको आप कितनी बार फोल्ड करके रखो ना तो इधर उधर वो फैल ही जाता है। तो चलिए बस आज मैं वही उसी के लिए बहुत ही बेस्ट ऑर्गेनाइजर लेके आई हूँ। तो यहाँ पे मैं पुराना शर्ट ली हूँ और इसको मैं कल ले रही हूँ प्रेस, क्योंकि बहुत ज़्यादा ये सुकुड़ बटुर गया था। तो यहाँ पे मैं प्रेस कर ले रही हूँ फ्रेंड्स, और साथ ही वेलकम है आप सभी का हमारे इस न्यू वीडियो में। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे फैला लिया हुआ है शर्ट को। अच्छी तरह से फैलाने के बाद सबसे पहले हम क्या करेंगे ना, इस बाजू को काट करके निकाल ले रहे हैं। तो बाजू को हमको शर्ट के बराबर ही काटना है, आप लोग देख सकते हैं। तो इस तरह से हम बराबर करते हुए दोनों साइड के बाजू को निकाल लेंगे। तो बाजू को निकालने के बाद हम नीचे के साइड भी इसको बराबर कर ले रहे हैं। तो मैंने यहाँ पे निशान लगा करके कट कर लिया हुआ है। तो फ्रेंड्स यहाँ मैं उन लोगों के लिए ऑर्गेनाइजर ये बहुत ही बेस्ट होने वाला है जिनके पास अलमीरा नहीं है और बहुत सारे कपड़े जो हैं इधर उधर फैले हैं, तो इस तरह के वो ऑर्गेनाइजर घर पे ही बना सकते हैं। बहुत ही बेस्ट है, आप कहीं भी हैंग कर देंगे ना, देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत भी लगेगा, साथ ही साथ हमारे जो कपड़े हैं वो इधर उधर फैले नहीं मिलेंगे। तो यहाँ पे मैंने सारा कट कर लिया हुआ है। कट करने के बाद चलिए मैं आपको दिखा रही हूँ कि मुझे और कहाँ कहाँ पे कटिंग करनी है और करने के बाद किस तरह से हमको सिलना है। तो बस कटिंग करने के बाद, बराबर करने के बाद मैं यहाँ पे ना, आप जितना मतलब उसको चौड़ा रखना चाहो तो यहाँ पे मैं साढ़े चार इंच लेकर के इस तरह से निशान लगा ले रही हूँ दोनों साइड। तो देखिए यहाँ भी मैं कर ले रही हूँ और उधर भी इस तरह से हमें आयताकार में कट कर लेने हैं। तो यहाँ पे मैंने दोनों साइड निशान लगा लिया हुआ है फ्रेंड्स, आप लोग ये देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं शर्ट को फिर से कर ले रही हूँ बराबर और करने के बाद मैं इसको कट कर लूँगी। तो चलिए कर लेती हूँ दोनों साइड। तो पहले इधर का मैं कर लूँगी, उसके बाद यही रख करके मैं उस साइड कर दूँगी। तो यहाँ पे मैं साढ़े चार रखी थी, तो फिर मुझे हुआ कि नहीं, मुझे थोड़ा सा कम करना चाहिए, तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा आधा इंच कम कर दिया है। तो इस तरह से कट करने के बाद ये देखिए मुझे करनी है सिलाई। तो सबसे पहले मुझे यहाँ नीचे के साइड इस तरह से सिलना है और उसके बाद उसको पकड़ करके सिलना है। तो चलिए कर लेते हैं सिलाई। तो मैंने सबसे पहले शर्ट को किया उल्टा, उसके बाद मैं यहाँ पे कर ली नीचे की सिलाई। नीचे की सिलाई मैंने डबल कर रखी है क्योंकि थोड़ा सा मजबूत होना चाहिए, कपड़े ज़्यादा रहेंगे, आप बहुत सारे कपड़े इसमें रख सकते हैं। तो इस तरह से हम इसको जो है ना, इसको इस तरह से सिंपल नहीं सिलेंगे, हमें इस तरह से पकड़ करके इसको सिल लेना है। तो यहाँ पे मैं दो दो सिलाई मार दूँगी। तो चलिए पहले मैं कर ले रही हूँ बराबर। तो देखिए आपको बिल्कुल जिस तरह से कटिंग किया हुआ था वो इस तरह से नहीं सिलना है, आपको इसको ट्रायंगल के हिसाब से सीना है। तो यहाँ पे मैं कर दी हूँ बराबर और करने के बाद मैं लगा लूँगी सिलाई। और मैं हर जगह डबल सिलाई कर रही हूँ क्योंकि बहुत सारे कपड़े हम हैंग कर सकते हैं। तो चलिए वो आपको आगे देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे मैं डबल सिलाई करने के बाद दोनों साइड से सिल ले रही हूँ। तो फाइनली हमारा ये ऑर्गेनाइजर रेडी हो गया है। तो यहाँ पे मैं कर ली हूँ सीधा। तो ये देख सकते हैं आप लोग। तो हमारा जो ऑर्गेनाइजर है कुछ इस तरीके से बन के रेडी हुआ है। तो यहाँ पे इतना चौड़ा हुआ है। तो चलिए इसी के हिसाब से हम रखेंगे एक कार्डबोर्ड। तो यहाँ पे मैं उसी के नाप से कार्डबोर्ड काट ली हूँ। ये देख लीजिए बिल्कुल परफेक्ट आया है। तो इसी के कार्डबोर्ड जो है हम नीचे ऐड करेंगे ताकि हमारे जो कपड़े हैं वो मुड़े ना। तो पहले हम इसको रखते हैं साइड और जो बाजू का कपड़ा निकाले थे उसी से हम तैयार कर लेंगे कार्डबोर्ड को। तो यहाँ पे मैं इसको काट ले रही हूँ और कार्डबोर्ड को रेडी कर दे रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने सिल लिया। सिलने के बाद मैं इसको कर दूँगी सीधा। तो इस तरह से यहाँ पे सिल के रेडी हो गया है। तो चलिए हम इसी में कार्डबोर्ड को डाल दे रहे हैं फ्रेंड्स। और यहाँ पे मैं दो कार्डबोर्ड डालूँगी। तो पहले मैं एक एक करके डाल रही हूँ और मैंने एकदम फिटिंग से सिला हुआ है ताकि बिल्कुल भी लूज ना रहे। तो चलिए यहाँ पे मैं डाल ले रही हूँ और डालने के बाद आपको दिखा रही हूँ। तो इस तरह से बहुत ही टाइट आपका जो है बन के रेडी हो जाएगा ये कार्डबोर्ड का कवर। तो यहाँ पे मैंने डाल लिया हुआ है और यहाँ पे मैंने दोनों को डाल दिया हुआ है ताकि ये बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाए, मोटा हो जाए। तो यहाँ पे डालने के बाद चलिए हम इसको शर्ट में डाल दे रहे हैं। तो सबसे पहले हम बटन को खोल ले रहे हैं। खोलने के बाद इसी में हम डालेंगे। तो बहुत ही बेस्ट ऑर्गेनाइजर है। आपके कपड़े जो हैं इधर उधर फैलेंगे नहीं। बच्चे क्या होता है ना कि एक बार पहन लेते हैं उसको बाद फेंक देते हैं, वो गंदा नहीं भी होता है फिर भी इधर उधर कहीं रखने से वो और ज़्यादा गंदा हो जाता है, तो दोबारा पहनने के लायक नहीं होता है। तो यहाँ पे बहुत ही बेस्ट ऑर्गेनाइजर जो है, यहाँ एक कवर हो जाएगा। आप इसमें बटन भी लगा हुआ है, लगा सकते हैं, तो आप आसानी से अपने क्लॉथ को रख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे कार्डबोर्ड जो है अच्छे से फिक्स कर दिया हुआ है। तो यहाँ पे ये बहुत सारे जो विंटर के मोटे-मोटे कपड़े हैं फ्रेंड्स, अगर इनको हम हैंगर में लटकाते हैं तो बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी पड़ ही जाती है, तो गंदे हो जाते हैं। तो इन सब कपड़ों को हम सुरक्षित फोल्ड करके रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सारे कपड़े को कर दे रही हूँ पहले फोल्ड, और इसमें मैं सारे मोटे-मोटे कपड़े रख रही हूँ, जितने भी हैं विंटर के ही हैं।
तो बस यहाँ पे फोल्ड कर दी हूँ और फोल्ड करने के बाद चलिए मैं आपको दिखा रही हूँ कि किस तरह से हम इसको रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने हैंग कर दिया हुआ है फ्रेंड्स। हैंग करने के बाद सारे कपड़े इसमें मैं डाल दे रही हूँ। आप लोग देख सकते हैं सारे, बहुत सारे कपड़े इसमें आ जाएंगे। आप नीचे से डालते जाइए और बटन लगाते जाइए। ये देखिए अभी इसमें बहुत सारे कपड़े आएंगे, लेकिन मैंने पूरा नहीं भरा हुआ है। और इस तरह से इसमें पॉकेट है, आप छोटे मोटे चीज़ जैसे रुमाल, मोजे वगैरह रख सकते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं बहुत ही बेस्ट ऑर्गेनाइजर है। यहाँ भी मैंने हैंग करके रख दिया हुआ है। आप लोग साइड इधर उधर देख सकते हैं, बहुत सारे कपड़े हैं जो कि बहुत सारे कपड़े इसमें आ भी जाएंगे। तो I hope मेरा ये वीडियो आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल लगा होगा फ्रेंड्स। तो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके सपोर्ट देना, प्यार देना एंड कमेंट में अपनी।